Everyone, welcome to my channel Physics by Neetu. Today we will discuss one numerical based on Kirchhoff's Voltage law. देखो बहुत इंपॉर्टेंट numerical है ये ये JEE mains में आ चुका है। क्वेश्चन है in the circuit shown the current in the one ohm resistor is. आपको वन ओम रेजिस्टर से कितना करंट पास कर रहा है उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आपको ये सारी वैल्यूज इस तरह से गिवन है, ठीक है। और यहाँ पे सिंपल P है इसका नाम और यहाँ पे Q, सिर्फ इनकी नेमिंग करी हुई है, ठीक है। ये P है और ये Q है। फोर ऑप्शन आपको गिवन है। देखो आपको करंट की डायरेक्शन भी फाइंड आउट करनी है इसमें, ठीक है। देखो फर्स्ट ऑप्शन है 1.3 एम्पियर करंट पास कर रहा है P से लेके Q तक, P से Q तक 1.3 एम्पियर। सेकंड ऑप्शन है जीरो करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है। और C है 0.13 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, पर कहां से कहां, Q से लेके P तक। एंड डी ऑप्शन है 0.13 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है वन ओम रेजिस्टर से, बट P से लेके Q तक। तो आपको देखो किस तरह से सॉल्व करना है ये वाला क्वेश्चन। सबसे पहले तो देखो हमने ये सर्किट यहाँ पे ड्रॉ कर लिया जो क्वेश्चन में गिवन था। सिंपल P और Q की वैल्यू आपको गिवन है, because इसी से हमने क्या करना है, हमें करंट की डायरेक्शन भी इसी के बेस पे पूछी हुई है, है ना। तो इसका नाम हम यही रहने देंगे P और Q इन पॉइंट्स के, बाकियों का नाम हमें करना पड़ेगा। देखो P Q, इसे हम नाम दे देते हैं P Q R S T और इसे U, ये हमने नाम इसको कर दिए, है ना। ओके, अब देखो सबसे पहले हम हमें करंट की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। यहां से करंट निकालेंगे पहले, है ना। आप दोनों से भी करंट निकाल सकते हो, इस वाली से भी और इस वाले से भी करंट की वैल्यू को फाइंड निकाल सकते हो, बट हम क्या कर रहे हैं, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं एक से ही करंट निकाल रही हूँ। मान लो मैंने सिक्स वोल्ट वाले से करंट निकाला, ठीक है। मान लो यहां से करंट निकल रहा है इस वाली बैटरी से कितना, आई, ठीक है, I current निकल रहा है यहाँ से, ठीक है। यहाँ भी करंट I चलेगा, क्लियर है, ओके। यहाँ भी करंट I ही है। यहां जाके देखो अब जंक्शन आ गया, यहां से क्या हो जाएंगे, हो जाएगा दो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा करंट, ठीक है। अब मान लो कि जो यहां से करंट फ्लो कर रहा है, यहां से ये वाला, यहां से करंट फ्लो कर गया I one, ठीक है। ये वाला करंट कौन सा कहा हमने, I one current यहां से चला गया, और जो बाकी वाला करंट है वो यहां से पास करेगा। यहाँ आई था टोटल, ये I one यहां चला गया, तो यहां कितना रह गया इस वाले में, आई माइनस I one, यहां राइट डाउन कर रही हूं मैं, I minus I one, visible है आपको क्लियरली, ठीक है, आई माइनस I one. और यहां पर भी कितना जाएगा, ये भी कितना होगा, आई माइनस I one, ठीक है। यहां तक क्लियर है, ये वाली चीज क्लियर हो रही है, है ना। देखो अब यहां से देखो, यहां से आएगा आई माइनस I one और यहां से कितना आया I one, तो I minus I one plus I one होगा, I one से I one cancel, तो यहां कितना आ गया द्वारा आई, आई ही करंट निकला था और आई यहां पे रीच कर रहा है, है ना। तो ठीक है, मतलब इस तरह से हम देखते थे, क्लियर है, ओके। अब हमने करंट तो हमने यहाँ पे निकाल दिया, करंट के हमने डायरेक्शन भी बता दी। अब हम क्या करेंगे, लूप की डायरेक्शन लेते हैं, ठीक है। तो मान लो लूप इस तरह से मूव कर रहा है, ठीक है, और यहाँ पर भी लूप इस तरह से ले रहे हैं मान लो हम, क्लियर। अब हम Kirchhoff's Voltage law जो है उसका यूज करेंगे, हम राइट डाउन करेंगे using KVL Kirchhoff voltage law for loop कौन सा ले रहे हैं देखो, P T U Q P, ये वाला ले रहे हैं हम, P T U Q P, हमने ये वाला लूप लिया। अब हम किरचॉफ लॉ का यूज करेंगे, देखो किस किस तरह से करते हैं हम। सबसे पहले यहाँ पे देखो नेगेटिव है ये, है ना, नेगेटिव टर्मिनल, ये पॉजिटिव, नेगेटिव टू पॉजिटिव चल रहे हैं, मींस नेगेटिव होता है lower potential, lower potential to higher potential move कर रहे हैं हम, इस तरह से है ना लूप। नेगेटिव टू पॉजिटिव तो वैल्यू आनी चाहिए पॉजिटिव, है ना, नेगेटिव से पॉजिटिव तो वैल्यू पॉजिटिव आती है, और पॉजिटिव से नेगेटिव चलते हैं तो वैल्यू नेगेटिव आती है, ठीक है। यहाँ पे हम नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहे हैं तो वैल्यू आएगी पॉजिटिव, मीन्स यहाँ पर क्या आना है, सिक्स आएगा पॉजिटिव का, है ना। और अब यहाँ पे देखो, यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ देखो लूप की डायरेक्शन और करंट की डायरेक्शन, देखो करंट भी इसी डायरेक्शन में, करंट I flow कर रहा है इसमें, देखो ये वाली डायरेक्शन है करंट की, करंट भी इसी डायरेक्शन में और देखो लूप भी इसी डायरेक्शन में, दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो हम I R का प्रोडक्ट क्या लेते हैं, नेगेटिव, है ना। तो यहाँ पे आ जाएगा नेगेटिव, ठीक है। और देखो थ्री, ये यहाँ पे रेजिस्टेंस है और साथ में करंट कितना फ्लो कर रहा है, आई, तो थ्री आई आ गया, नेगेटिव आया यहाँ पे, ठीक है। या तो आप इस तरह से करो, है ना, मैंने बहुत बार समझाया आपको, करंट और लूप की डायरेक्शन अगर सेम डायरेक्शन में हो तो हम I R का प्रोडक्ट नेगेटिव लेते हैं, या तो आप ऐसे याद रखो, या तो फिर अगर आपको साइन लगा के करना है तो आप वैसे करो। देखो करंट, आप पहले करंट की डायरेक्शन देख लो, रेजिस्टेंस में करंट जहां से एंटर करता है, ठीक है, वो वाला होता है आपके पास पॉजिटिव, और जहां से निकलता है करंट वो होता है नेगेटिव। देखो रजिस्टर में करंट यहां से एंटर कर रहा है तो पॉजिटिव, यहां से निकल रहा है तो नेगेटिव, ठीक है। अब दोबारा वही वाली चीज कर दो जो हमने यहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है। अब देखो ऐसे लूप चल रहा है, पॉजिटिव टू नेगेटिव जा रहे हैं हम, हायर टू लोअर पोटेंशियल, तो वैल्यू क्या आनी चाहिए, negative, because positive to negative move कर रहे हैं तो वैल्यू क्या आनी चाहिए, नेगेटिव, तो देखो नेगेटिव आ रही है। चाहे आप इस तरह से करो, ठीक है, या तो फिर आपको अगर वैसे इजी लगता है कि करंट और लूप सेम डायरेक्शन में है तो I R का प्रोडक्ट हम नेगेटिव लेते हैं, तो या तो आप वैसे करो जैसे आपको इजी लगे, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, देखो ये वाली चीज, ये वाली आएगी, ठीक है। यहाँ पर भी देखो करंट भी इसी डायरेक्शन में है और लूप की डायरेक्शन भी यही है, करंट भी यही है, देखो करंट भी इसी डायरेक्शन में, लूप भी इसी डायरेक्शन में, तो वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव, है ना। तो यहाँ पे नेगेटिव और वन को मल्टीप्लाई कर देंगे हम, कितने देखो वन ओम है और करंट कितना है यहाँ पे, I one current है, है ना। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, I one he, I one multiply by one तो I one आ जाएगा इक्वल टू जीरो। ये वाला लूप कंप्लीट हो गया आपके पास, क्लियर। यहाँ पर भी आप वही कर सकते हो, देखो यहाँ से करंट एंटर किया तो यहाँ कौन होगा, पॉजिटिव, और यहाँ क्या होगा, नेगेटिव। पॉजिटिव टू नेगेटिव चल रहे हैं, हायर टू लोअर पोटेंशियल, तो वैल्यू आनी चाहिए नेगेटिव। देखो वैसे भी ट्रू हो रहा है ये, क्लियर, ओके। अब ये वाली चीज आपके पास फर्स्ट इक्वेशन बन गई। अब हम इसको क्या कर रहे हैं, मैं आई को पहले राइट डाउन कर रही हूँ, ठीक है। आई को अगर मैं पहले राइट डाउन कर लूँ और नेगेटिव साइन मैंने कॉमन ले लिया, नेगेटिव साइन कॉमन ले रहे हैं तो क्या आ जाएगा, देखो थ्री आई ये पॉजिटिव का हो जाएगा, प्लस I one ये भी पॉजिटिव का और ये नेगेटिव का हो जाएगा, minus six equal to zero. Negative मैंने कॉमन ले लिया, इसे हम फर्स्ट का नाम दे देंगे। फर्स्ट इक्वेशन आपकी बन गई, ओके। अब हम कर रहे हैं सेकंड लूप कंसीडर, ठीक है। अब देखो Using KVL for loop, कौन सा लूप कंसीडर करेंगे? देखो अब हम ये वाला लूप कंसीडर कर लो आप, P Q R S P, P Q R S P, ये वाला लूप कंसीडर करेंगे हम, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पर हम पी क्यू ऐसे चल रहे हैं हम, ठीक है। तो देखो अभी यहाँ से यहाँ जा रहे हैं हम, तो लूप की डायरेक्शन ये वाली है और करंट कैसे फ्लो कर रहा है इसमें, इस डायरेक्शन में, क्यू टू पी, है ना। तो करंट, करंट इस डायरेक्शन में है और लूप इस डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में है दोनों, तो I R का प्रोडक्ट क्या लेते हैं हम, पॉजिटिव लेते हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, I one, है ना, I one current flow कर रहा है, वन से मल्टीप्लाई किया इसको तो I one रह गया, because current और लूप अपोजिट डायरेक्शन में है तो वैल्यू आती है पॉजिटिव। क्लियर है? या तो फिर आप वैसे ही करो, है ना, या वैसे करो या इस तरह से कर सकते हो आप। देखो चाहे आप दूसरे तरीके से सोच लो, यहाँ पे हमने साइंस लगाए हुए हैं ऑलरेडी, देखो इस वाले में, है ना, नेगेटिव से पॉजिटिव चल रहे हैं, negative to lower to higher potential, तो वैल्यू आनी चाहिए पॉजिटिव, वैसे भी वैसे आ रही है सेम, है ना। ओके, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या किया हमने, देखो लूप इस डायरेक्शन में है और करंट भी इसी डायरेक्शन में, देखो करंट इसी डायरेक्शन में है ना, करंट और लूप सेम डायरेक्शन में है, जब सेम डायरेक्शन में होते हैं वैल्यू आती है नेगेटिव, तो माइनस थ्री और करंट कितना फ्लो कर रहा है इसमें से, आई माइनस I one, है ना। या तो ऐसे करो या फिर आपको करंट के डायरेक्शन करनी है तो देखो करंट यहाँ से एंटर कर रहा है तो ये पॉजिटिव और यहाँ से बाहर निकल रहा है तो negative, positive to negative, higher to lower potential, तो वैल्यू आनी चाहिए नेगेटिव, तो देखो नेगेटिव आ रही है। क्लियर? ओके, अब यहाँ पे देखो ये नेगेटिव है पॉजिटिव है, lower to higher potential, value आनी चाहिए पॉजिटिव, तो प्लस नाइन आएगा यहाँ पे, कोई प्रॉब्लम? ओके, अब ये वाला रह गया है ना, इस वाले में देखो, देखो करंट की डायरेक्शन भी यही वाली है और लूप की डायरेक्शन भी यही वाली है सेम, तो वैल्यू आएगी नेगेटिव, तो माइनस टू को मल्टीप्लाई कर देंगे करंट के साथ, आई माइनस I one, कोई प्रॉब्लम, इक्वल टू जीरो। और यहाँ पे अगर हमें डायरेक्शन देखनी है तो देखो रजिस्टर में जहाँ से करंट एंटर करता है पॉजिटिव और ये negative, positive to negative, higher to lower potential जा रहे हैं तो वैल्यू नेगेटिव आनी चाहिए। क्लियर? ओके, अब देखो अब इसको सिंपली हमने सॉल्व करना है, I one minus three I minus minus plus हो गया, three I one plus nine minus two I minus minus हो गया plus two I one equal to किसके बराबर आ जाएगा, जीरो के बराबर। ठीक है, अब इसको हम सॉल्व कर लें तो देखो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, हम्म, यहाँ आई हमने पहले राइट डाउन किया तो आई वाली टर्म्स ले लेते हैं पहले। ठीक है, आई देखो यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे टू है, तो माइनस फाइव आई हो गया। ठीक है, अब हम I one वाले ले लेते हैं, थ्री और वन हो गया फोर, और यहाँ पर भी है Six plus six I one हो गया, ठीक है, प्लस नाइन, ये वाली चीज आ रही है ना, कोई प्रॉब्लम है यहाँ पे? क्लियर? इक्वल टू किसके बराबर आ गया? जीरो। इसे हम ले लेते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड। देखो ये फर्स्ट इक्वेशन आ गई, ये सेकंड आ गई। अब तो सिर्फ मैथमेटिकल पार्ट है सिर्फ, ठीक है। यहाँ तक मैंने बहुत स्लो आपको अंडरस्टैंड करवाया ताकि बहुत से बच्चों को ये किरचॉफ वोल्टेज जो रूल है यही नहीं यूज करना आता। ये इक्वेशन एक बार बन जाए फिर तो ईजी है, फिर तो मैथमेटिक्स ही है सिर्फ। देखो फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन बन गई। अब हमें किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है? करंट I one की, because इसमें से निकालना है ना हमने करंट, और इसमें से कितना करंट फ्लो कर रहा है? I one current, तो हमें I one की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है। और हमें आई की तो पूछी नहीं है, तो हमें फाइंड आउट करने की भी जरूरत नहीं है, है ना। I one की निकालनी है तो हम क्या करेंगे, देखो इन दोनों इक्वेशन को इस तरह से इनको सॉल्व करेंगे कि क्या करें, आई आई वाली टर्म कैंसिल हो जाए और I one आपसे निकल जाएगा। तो वो कैसे होगा, देखो देखो अगर इस वाली इक्वेशन को हम फाइव से मल्टीप्लाई कर दें और इसको कर दें हम थ्री से मल्टीप्लाई और इनको ऐड कर दें, तो ये, ये वाली टर्म कैंसिल आउट हो जाएँगी और I one की वैल्यू आ जाएगी आपके पास, है ना। तो हमने क्या कहा, देखो देखो आपको विजिबल है, देखो इक्वेशन जो आपके पास फर्स्ट है इससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे किसके साथ, फाइव के साथ, फिर ऐड कर देंगे इक्वेशन टू को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के साथ, है ना, फिर इनको ऐड कर लेंगे, फिर देखो क्या मिलता है हमें। क्लियर? ओके, देखो किस तरह से करेंगे हम। ये देखो हमने इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई करना फाइव से, फाइव से मल्टीप्लाई किया इस इक्वेशन को, देखो तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन आई और यहाँ पे फाइव I one और इसको किया तो minus thirty equal to zero, और इसमें ऐड कर देना है इक्वेशन टू को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, थ्री के साथ, इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया तो देखो माइनस फिफ्टीन आई और यहाँ पे एटीन I one और यहाँ पे twenty seven equal to zero. अब इन दोनों को ऐड कर दो, जब इनको ऐड कर देंगे तो देखो ये चीज़ तो कैंसिल आउट होगी, है ना। हमने I one की वैल्यू कैलकुलेट करनी थी तो देखो twenty three I one minus three equal to zero, ये वाली चीज़ क्लियर है। ओके ओके, अब यहाँ से देखो, देखो आप इस तरह से भी कर सकते थे। अगर मान लो कि अगर आपको क्या करना है, आप इसको मल्टीप्लाई कर देते, देखो इस वाली को अगर आपको क्या करना है, इस वाली को मल्टीप्लाई कर दो इस इक्वेशन को सिक्स से और इसको कर दो वन से, है ना, तो इनको माइनस कर देते तो ये चीज कैंसिल हो जाती है I one, और यहाँ से आई की वैल्यू निकल जाती। फिर आई की वैल्यू निकलने के बाद आप किसी एक में डालते तो I one की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते थे, है ना। पर वैसी जरूरत ही नहीं थी हमें, because हमें I one की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, आई की तो हमें चाहिए ही नहीं, है ना। तो हमने क्या किया, आई वाली टर्म्स को एलिमिनेट कर दिया और I one की वैल्यू कैलकुलेट कर ली। क्लियर? आप कैसे भी कर सकते हो। देखो twenty three I one minus three equal to zero आ गया। अब यहाँ से I one की वैल्यू आ जाएगी। देखो सिंपल मैंने सॉल्व कर लिया पहले ताकि लॉन्ग वीडियो ना बने। देखो यहाँ पे twenty three I one equal to zero है ना, minus three equal to zero, यहाँ से I one की वैल्यू क्या आ गई, three divided by twenty three, इसको सॉल्व किया तो zero point one three ampere आ गया, है ना। तो देखो करंट की वैल्यू क्या आ गई, जीरो पॉइंट वन थ्री।
Zero point one three means इन दोनों ऑप्शन में से कोई है, ठीक है। अब Q से P है या P से Q है, देखो अभी हमने जो करंट की डायरेक्शन है I one की, वो कहाँ से कहाँ ली, जो हमने ली कहाँ से ली, Q से लेके P तक, Q से P है, है ना। तो और वैल्यू भी क्या आ रही है आपके पास, देखो 0.13, तो डायरेक्शन कहाँ से होगी, Q से लेके P तक, तो मीन्स ऑप्शन कौन सी करेक्ट है, C वाली ऑप्शन करेक्ट है। 0.13 एम्पियर करंट है, कहाँ से कहाँ तक, Q से P। देखो ये I one current Q से P तो जा रहा है, it means correct है, क्लियर है, ओके। देखो एक तो ये वाला वे आपका करने का, ठीक है। अब देखो बहुत से बच्चे ऐसे वाले क्वेश्चंस में बहुत क्वेश्चन करते हैं, देखो कई बार उनका आंसर नेगेटिव में आ जाता है, ठीक है। अभी तो देखो मैंने क्या किया है ना कि जो करंट की वैल्यू मैंने निकाली यहाँ से, I current जो मैंने निकाला वो मैंने इस वाली बैटरी से निकाला, यहाँ से आई निकला और यहाँ पे I one पास करवाया और यहाँ से कितना रह गया, यहाँ सॉरी यहाँ से I one गया तो यहाँ से कितना चला गया, आई माइनस I one, ठीक है। तो मेरा आंसर तो बिल्कुल करेक्ट आ गया, ठीक है। अब हमें देखो कैसे पता चलेगा एग्जाम में, मान लो आपने इस वाली बैटरी से करंट निकाल लिया है ना, मान लो आपने यहाँ से करंट निकाला तो आपकी वैल्यू देखना नेगेटिव आएगी। देखो मैंने सॉल्व कर लिया पहले, देखो मान लो आपने यहाँ से करंट निकाला, हम इसको दूसरे वे में सॉल्व कर रहे हैं, ये चीज समझ आई। अभी हमने जो किया, हमने यहाँ से करंट आई निकाला, ठीक है, यहाँ से I one पास किया, यहाँ से आई माइनस I one, और पूरा क्वेश्चन किया तो सॉल्व ठीक आ गया हमारा आंसर, ठीक है। अब मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ से करंट निकाल रही हूँ आई, ठीक है, यहाँ से करंट निकालेंगे आई, ठीक है, तो फिर यहाँ पे I one आ जाएगा इस डायरेक्शन में और यहाँ से आ जाएगा आई माइनस I one. फिर देखते हैं हम क्या आंसर आता है। देखो ये अनदर वे इस तरह से, मान लो आप एग्जाम में ऐसे कर रहे हो, ठीक है, तो देखो किस तरह से आएगा। अभी इस वाली बैटरी से हमने करंट निकाला तो देखो यहाँ से करंट निकलेगा आई, कोई प्रॉब्लम, यहाँ से भी जाएगा I current, ये I current है, ठीक है, और यहाँ पे आके दो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। यहाँ मान लो आपके पास पास कर गया I one और यहाँ से जो चला जाएगा ये वाला करंट, ये कौन सा हो जाएगा, आई माइनस I one, ये वाली चीज आ जाएगी यहाँ पे, ठीक है। यहाँ से देखो आई निकला, यहाँ से I one आ गया, ये वाली डायरेक्शन है। अब देखो पी से लेके क्यू तक I one current और यहाँ से कितना चला गया I minus I one, clear. अब देखो ये वाली चीज क्लियर हो गई आपको, ओके। अब हम यहाँ पे लूप का यूज करते हैं, using K V L for loop. हमने कौन सा लिया पहले देखो, दोबारा वैसे ही चल रहे हैं हम लोग इस डायरेक्शन में, इस तरह से, और यहां पर भी, ठीक है। अब देखो हमने लूप कौन कौन सा लिया, देखो ये वाला R S P Q R, ये वाला लिया। अब यहाँ पे हमने यूज किया के वी एल का, तो देखो नेगेटिव टू पॉजिटिव चल रहे हैं तो वैल्यू आएगी पॉजिटिव, मैं थोड़ा फास्ट करवाऊंगी ये वाला, ठीक है, ये होगी वैल्यू पॉजिटिव आई। उसके बाद देखो यहाँ पे करंट की डायरेक्शन देखो, करंट, करंट की डायरेक्शन आपने ध्यान से देखनी है ना, हमने ये लगा दी करंट की डायरेक्शन, I current यहाँ से फ्लो कर रहा है, करंट इस डायरेक्शन में है और लूप भी इसी डायरेक्शन में है, देखो आर एस पी इसी डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में है, तो वैल्यू क्या आती है आपके पास नेगेटिव, तो माइनस टू, और करंट कितना है यहाँ पे आई, ये वाली वैल्यू आ गई, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाओ, देखो करंट की वैल्यू इस डायरेक्शन में है और लूप भी इसी डायरेक्शन में है, दोनों सेम में है, तो वैल्यू आएगी नेगेटिव, तो minus one multiply by I one, है ना, तो माइनस आई वन आ गया, क्लियर। अब यहाँ पर आ जाओ, देखो करंट भी इस डायरेक्शन में, लूप भी इस डायरेक्शन में है, देखो क्योंकि यहाँ से करंट आएगा I one और यहाँ से कितना आएगा I minus I one, I one से I one cancel out हो जाएगा तो करंट I ही फ्लो करेगा। यहाँ पे करंट और लूप सेम डायरेक्शन में है तो वैल्यू आएगी नेगेटिव, तो देखो minus three I, current I flow कर रहा है इक्वल टू जीरो, ठीक है। ये वाली इक्वेशन बन गई फर्स्ट। अब हमने देखो आई वाली को पहले राइट डाउन कर लिया, तो देखो three plus two minus five I minus I one plus nine equal to zero, negative sign को कॉमन ले लिया तो five I plus I one minus nine equal to zero, इसके फर्स्ट का नाम दे दिया, कोई प्रॉब्लम, ओके। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे केवीएल का यूज करेंगे। मैं दोनों वे में देखो आपको सॉल्व कर, करवा, करवा रही हूँ ये, ताकि प्रॉब्लम ना आए आपको, मे बी आप इस तरह से सॉल्व करो एग्जाम में, है ना। तो देखो अब हमने इस तरह से किया, तो अब हम सबसे पहले यहाँ पे यूज करेंगे नेगेटिव टू पॉजिटिव, वैल्यू आनी चाहिए पॉजिटिव, देखो पॉजिटिव आ रही है। अब यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे करंट और लूप सेम डायरेक्शन में है, वैल्यू आएगी नेगेटिव, तो माइनस थ्री, और करंट कितना फ्लो कर रहा है देखो आई माइनस आई वन, ये क्लियर है ना आपको, यहाँ से कितना फ्लो करेगा आई माइनस आई वन, ठीक है, minus three I minus I one multiply कर दिया इससे, प्लस अब ये वाली चीज आओ, देखो यहाँ पे आपके पास करंट तो फ्लो कर रहा है ऐसे, है ना, देखो करंट फ्लो कर रहा है पी टू क्यू और लूप चल रहा है इस तरह से, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, करंट इस डायरेक्शन में है, लूप इस डायरेक्शन में है, तो वैल्यू आएगी पॉजिटिव, देखो plus I one equal to zero. अब इसको सॉल्व कर लिया हमने, six minus three I plus three I one plus I one equal to zero. यहाँ पर भी हमने ये इस तरह से ये वाली इक्वेशन बन गई, minus three I plus four I one plus six equal to zero, clear. अब हमें I one का ही करंट, देखो हमें वन ओम से बताना है कितना करंट फ्लो कर रहा है, है ना, तो I one current flow कर रहा है, तो हमें I one की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो हम क्या करेंगे आई आई वाले को कैंसिल करने की कोशिश करेंगे, तो वो भी वैसे हो जाएगा। देखो इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई कर देंगे हम थ्री से, है ना, और टू को मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव से, और इनको ऐड कर देंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएँगे, क्लियर। तो वही चीज हमने की, देखो यहाँ पे इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई किया थ्री से, जब इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाली इक्वेशन आएगी, प्लस इक्वेशन टू को हमने फाइव से मल्टीप्लाई करना है, जो इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाली चीज आएगी। अब इनको ऐड कर दिया दोनों को तो ये चीज कैंसिल आउट होगी, है ना, और ये वाली चीज क्या आ जाएगी twenty three I one plus three equal to zero. और यहाँ से I one की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, देखो माइनस थ्री, ये उधर जाएगा तो माइनस आएगा, minus three divided by twenty three, और इसकी वैल्यू आ गई minus zero point one three ampere, clear. तो देखो जब आपने करंट कहाँ से निकाला, इस वाली बैटरी से निकाला, तो जो I one की वैल्यू है वो आपके पास आ रही है minus zero point one three ampere. ऐसी तो कोई ऑप्शन नहीं थी हमारे पास। वैल्यू क्या आई देखो zero point one three ampere, पर माइनस आ रही है करंट की वैल्यू, है ना, और ऐसी ऑप्शन तो कोई भी नहीं थी हमारे पास यहाँ पे।
है ना, करंट तो नेगेटिव में नहीं हो सकता। तो देखो इसका मतलब क्या है, आपने इस, अगर ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो आपने क्या करना है, देखो देखो मैग्नीट्यूड तो करंट का सेम है 0.13, तो इन दोनों ऑप्शन में से ही एक ऑप्शन होगी, मैग्नीट्यूड तो ठीक है, बट हमें ये कैसे पता लगाएं कि क्यू से पी है या पी से क्यू है। देखो अब आपने देखना है अपने क्वेश्चन में जब आपने सॉल्व किया तो I one की जो आपके पास डायरेक्शन है, जब आपने इस तरह से सॉल्व किया इस मेथड से, तो I one जो करंट है वो कहां से कहां पास कर रहा है, डायरेक्शन क्या है उसकी, पी से लेके क्यू तक। इस वाले केस में पी से क्यू लिया हमने उसकी डायरेक्शन, है ना। जब हमने इस तरह से लिया तो जो वैल्यू आई करंट की वो क्या आ रही है आपके पास, नेगेटिव आ रही है। इसका मतलब कि जो I one की डायरेक्शन है वो पी से क्यू नहीं होगी, क्योंकि पी से क्यू लेके तो नेगेटिव आ रही है, है ना। अब इसको पॉजिटिव करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, करंट की डायरेक्शन को उल्टा करना पड़ेगा। तो it means current कहां से कहां फ्लो करना चाहिए, क्यू से लेके पी तक। आप समझ रहे हो मेरी बात, है ना। देखो हमने तो क्या ली वैल्यू, जब P से Q ली हमने I1 की डायरेक्शन, देखो इसमें P से Q है तो माइनस आई है ना, तो माइनस तो नहीं हो सकती। तो हम क्या करेंगे, मैग्नीट्यूड तो यही है 0.13, पर डायरेक्शन P से Q नहीं होगी, कहां से कहां होगी, Q से लेके P तक, तो वही पॉजिटिव हो जाएगी। तो it means option C he correct रहेगी, ये वाली ही 0.13 एम्पियर, पर करंट की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, Q से P तक। आप इस तरह से राइट डाउन।